नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITEsh और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज बात करेंगे फिल्म Love Hostel के बारे में। Zee5 पर ही आई है, डायरेक्टर हैं शंकर रमन। दोस्तों शुरुआत करते हैं स्टोरी लाइन से, फिर अच्छे बुरे के बारे में बात करेंगे। हम यहाँ देखते हैं आशू शौकीन को, जिसकी भूमिका निभाई है विक्रांत मेसी ने, और देखते हैं ज्योति दिलावर को, जिसकी भूमिका में है sanya malhotra. आशू उर्फ अहमद और ज्योति एक दूसरे से प्यार करते हैं, शादी करना चाहते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बाधा है परिवार की। आशू का परिवार तो एक बार मान भी जाएगा, लेकिन ज्योति के परिवार वाले ये कैसे स्वीकार कर लें कि उनकी बेटी एक कसाई के लड़के से शादी कर ले। अब ये दोनों तय करते हैं कि भाग करके शादी करेंगे। ये लोग कोर्ट के दरवाजे तक पहुंचते हैं और कोर्ट इनको भेज देती है एक सेफ हाउस में, जिसको कि Love Hostel कहा जाता है। Love Hostel इसलिए क्योंकि ऐसे बहुत सारे जोड़े वहाँ रहते हैं। और ज्योति का परिवार इस घटना से बहुत ज़्यादा आहत है। ज्योति की दादी लोकल पॉलिटिशियन है और वो हायर करती हैं डागर को, डागर यानी बॉबी देओल को, कि ये उन दोनों को ढूंढ करके लाए और वो खुद इन दोनों को सज़ा देना चाहती हैं। अब डागर पीछे पड़ जाता है ज्योति और आशू के। फिर क्या होता है यही आप इस फिल्म में देखते हैं। दोस्तों एक शब्द है ज़बरदस्त, और उसमें अगर ई की मात्रा लगा दी जाए तो वो हो जाती है ज़बरदस्ती। तो इस फिल्म में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो ज़बरदस्त हैं और बाकी चीज़ें ऐसी हैं जो ज़बरदस्ती की ही हैं। फिल्म का जो शुरुआती दृश्य है वो ज़बरदस्त है। बॉबी देओल का गेटअप, उनकी एक्टिंग वो ज़बरदस्त है। sanya malhotra, विक्रांत मैसी की एक्टिंग वो भी ज़बरदस्त है। कुछ हरियाणवी जो एक्सेंट है यहाँ और कुछ जो डायलॉग्स लिखे गए हैं वो ज़बरदस्त हैं। लेकिन इसके बाद ये पूरी फिल्म ज़बरदस्ती की ही लगती है। बहुत ही थिन स्टोरी लाइन है। इस स्टोरी में ना तो डेफनेस है और न ही विस्तार है। कुछ घटनाएं हो रही हैं, कुछ के पीछे वजह है, कुछ क्यों हो रही हैं किसी को पता नहीं। और यहाँ मसाले भी भरपूर हैं, यहाँ प्यार भी है, यहाँ ऑनर किलिंग है, यहाँ एक पॉलिटिशियन है, करप्ट पुलिस अफसर है, सिस्टम के बारे में कुछ बातें की गई हैं। लेकिन ये सारी बातें मिलकर भी कहीं भी इम्प्रेस नहीं करती। अच्छी बात सिर्फ इतनी है कि ये फास्ट पेस पे चलती रहती है, इसीलिए बहुत ज़्यादा बोर नहीं करती। और डागर का जो यहाँ कैरेक्टर है, वैसे तो इम्प्रेसिव रखने की कोशिश की गई है, लेकिन इस कैरेक्टर का आगे पीछे का बहुत कुछ पता नहीं। और ये एक आदमी है जो बिल्कुल साइकोपैथ है और पूरे शहर को शमशान बना देना चाहता है। इसके सामने जो भी आता है उसको वो मार डालता है, चाहे वो इंसान हो या कोई पशु हो।
और ये सोचता नहीं, हिचकता नहीं, बेमतलब की हत्याएं पूरी फिल्म में भरी हुई हैं। इतनी ज़्यादा हत्या कि देख करके सिर भिन्ना जाता है। और दोस्तों, जब ये फिल्म ख़त्म हुई तो फिर मैं ये सोच में पड़ गया कि आखिर मैंने देखा क्या, ये क्या चीज़ थी। तो एक असंतोष का भाव इस फिल्म को देख करके रहता ज़रूर है। हालांकि दोस्तों, यहाँ ऑनर किलिंग की बात हो रही है और कुछ लोगों को ये पॉइंट थोड़ा अच्छा लग सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरह की चीज़ें यहाँ दिखाई जा रही हैं वो अब थोड़ी पुरानी हो गई हैं। मैं ऐसा नहीं कहता कि ऑनर किलिंग ख़त्म हो गई है, लेकिन एक वक्त था जब इस तरह की घटनाएं बहुत ज़्यादा हुआ करती थीं, अब वो थोड़ी कम हो गई हैं। और दोस्तों, यहाँ कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो कि इस फिल्म में हिंदू मुस्लिम वाला एंगल ढूंढ लें, तो चलिए ये उनका काम है, वो ढूंढते रहें। दोस्तों, यदि आप अदाकारी की बात करें तो जैसा मैंने कहा, बॉबी देओल अच्छे हैं, विक्रांत मेसी अच्छे हैं, sanya malhotra अच्छी हैं और जो दूसरे सहायक कलाकार हैं वो भी ठीक ही लगते हैं आपको। तकनीकी तौर पे भी ये फिल्म ठीक कही जा सकती है, सिनेमेटोग्राफी आपको अच्छी दिखती है। ये फिल्म है 1 घंटा 40 मिनट की। यहाँ कुछ किसिंग के सीन है, एक दो एब्यूजिव लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन बहुत ज़्यादा खून खराबा है, इसीलिए बच्चों के साथ या फैमिली के साथ देखने लायक ये फिल्म नहीं है। और दोस्तों, इस फिल्म की अगर रेटिंग देखें तो ये फिल्म कहीं बहुत इम्प्रेस नहीं करती और मुझे लगता है कि एवरेज से भी थोड़ा नीचे ही ये बैठती है, इसीलिए मेरी रेटिंग है 5 में से केवल 2 की। तो दोस्तों, आज इतनी ही बात। आप मेरे वीडियोस को देखिए, लाइक कमेंट शेयर करिए। पहली बार आए हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।